हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल Yugals Garden में। दोस्तों, ये जो पौधा आप देख रहे हैं उसका नाम है gandhraj, जिसे हम गार्डेनिया के नाम से भी जानते हैं। ये भारत के या यूँ कहें तो वर्ल्ड के सबसे खुशबूदार, सबसे सेंटेड, फ्रेगरेंटेड फ्लावर्स में से एक माना जाता है। इसके फ्लावर्स सफ़ेद रंग के खिलते हैं, वाइट कलर में खिलते हैं और बहुत ही खुशबूदार होते हैं। अगर दो चार फूल इसके खिल जाएं आपके गार्डन में तो पूरा गार्डन आपका खुशबू से भर जाएगा। लेकिन आज हम जिस जो बात करने वाले हैं इस पौधे के बारे में, इस प्लांट के बारे में, वो है इसकी बड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम। दोस्तों, gandhraj में सबसे ज़्यादा जो समस्या आती है वो एक ही आती है, बड ड्रॉपिंग की समस्या। समस्या तो इसमें कई आती है, इसमें आपके कीड़े भी लग जाते हैं और भी कई प्रकार की इसमें प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन एक प्रॉब्लम जो सबसे ज़्यादा तंग करती है वो है आपके बड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम। तो आज मैं आपको उसी के बारे में बात करूंगा और हम लोग बात करेंगे उसके रीजंस के बारे में। कौन से ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से बड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम आपको आपके इस पौधे में झेलनी पड़ती है। तो सबसे पहले जो रीज़न है हम इस पर बात करना चाहते हैं वो ये है कि ओवर वाटरिंग या अंडर वाटरिंग। दोस्तों, जब आप अपने पौधे को बहुत ज़्यादा पानी डाल देते हैं, ये प्रॉब्लम अक्सर देखा जाता है गमलों में लगे हुए फ्लावर्स में। अगर आपने इसको गमले में लगाया हुआ है तो एक चीज़ का आप ध्यान ज़रूर दें, ओवर वाटरिंग ना करें आप। इसकी जो मिट्टी होनी चाहिए थोड़ी भुरभुरी होनी चाहिए, वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, सूखी मिट्टी होनी चाहिए, भुरभुरी होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा इसमें ऐसी मिट्टी नहीं चाहिए जो मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होल्ड करके रखे, ठीक है। चिकनी मिट्टी इसके लिए नहीं चाहिए, इसके लिए थोड़ी भुरभुरी मिट्टी चाहिए। तो अगर आपने किसी भी मिट्टी में इसको लगाया हुआ है तो एक बात का आप ध्यान दें कि मिट्टी जब सूख जाए, एक से डेढ़ इंच तक मिट्टी जब सूख जाए तो ही आप इसमें पानी डालें, और बहुत कम पानी भी आपको इसमें नहीं डालना है। दूसरा जो कारण आपका आता है वो ये कि इसको आप पूरे दिन की खुली धूप में रख देते हैं, ठीक है। फ़िलहाल जो इस समय जो मौसम चल रहा है हमारे, मैं तो यूपी में रहता हूँ, गोरखपुर में रहता हूँ, इस समय जो यहाँ का जो मौसम चल रहा है वो बहुत ज़्यादा गर्मी वाला मौसम नहीं है। इसको छः से सात घंटे की आपको धूप चाहिए, लेकिन अगर आप दिन भर इसको धूप में रख देते हैं, कड़ी धूप में रख देते हैं, तो ये भी एक समस्या होती है इसके कलियों की गिरने की, यानी बड ड्रॉपिंग समस्या का ये भी एक कारण होता है। तीसरा जो मेजर रीज़न होता है इसके पीछे वो कैल्शियम और फास्फोरस की कमी के नाते। इसके सब फूल सफ़ेद रंग के खिलते हैं, सफ़ेद रंग के फूलों में कैल्शियम या फास्फोरस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो इसका भी आप ख्याल रखा करें कि आपके इस फ्लावर में कैल्शियम या फास्फोरस की या पोटेशियम की कमी नहीं होनी चाहिए। और चौथा पॉइंट जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये है कि इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी नहीं होनी चाहिए। तो कोई अच्छा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आप बाज़ार से ख़रीद के लाएँ और पानी में घोल के इसको आप दे दें। तो फिर मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और happy gardening and take care.